आप देख रहे हैं समचारे एजन्सिय अफ इंडिया में Signing News नमस्कार दोस्तों समचारे एजन्सिय अफ इंडिया कि Signing News में एक बार फिर आपका स्वागत है एक दंत विग्न विनाशक ना जाने कितने नामों से पोकारा जाता है जब आजाता है बुद्धिविनायक भगवान श्री गणेश को भगवान श्री गणेश शीव की नगरी में विराजे हुए हैं आर्ची पुरम बाब जी नेगर का ये नजारा हम आपको दिखा रहे हैं यहाँ आप देख सकते हैं सुंदर सलोनी मनुहारी प्रतिमा समाचार एजेंसिय अफ इंडिया की साइनी उसके लिए अखलेश दुबे की रिपोर्ट पूरे शहर में जगह जगह पंडाल लगे हुए हैं और विग्निम विनाशक यहां पर विराजे नजर आ रहे हैं अब हम आपको इसके बाद आगे लेकर चलते हैं यह जो आप देख रहे हैं यह बिजली विभाग का टाउन आफिस बहरिया रोट पर जो इस्थित है साहय कभियंता शहर का कार्याल है और यहां फिग्निम विनाशक विराजे हुए आपको देख रहे होंगे शिव की नगरी में जगए जगए विग्निम विनाशक विराजे हैं और एक बात बहुत तारीफे काबिल मानी जाएगी कि इस बार ध्वनी प्रदूशन पहले की अपेक्षा बहुत कम नजर आ रहा है सबी बहुत शालीनिता और सौमिता के साथ त्योहार मनाते नजर आ रहे हैं टाउन आफिस बिजली विभाग का साहएक इंत्री कार्यल है इसका ये नजरा मापको दिखा रहे हैं स्पी बंगले से बवरिया रोड पर स्थित बिजली विभाग के टाउन आफिस में विराजे हुए विग्न हर्ता अब इसके बाद आगे हम आपको लेकर चलते हैं शिव की नगरी में कहा कहा विग्न विनाशक विराजे हैं इसके बारे में हम आपको बताने जा रहे हैं इतना सुन्दर पंडाल बनाया गया है बहुत कम जगह में बहुत अच्छी तरह से इस पंडाल को बनाया और सजाया गया है समाचार एजिंसी अफ इंडिया की साइन यूज के लिए अखलेश दुबे की रिपोर्ट शिव की नगरी वैसे तो गंगा जमनी तहजीब के लिए सदा से मशूर रही है और इस साल भी बहुत ही अच्छे तरह से सारे त्योहार संपन हो रहे हैं अब ये आपको जो नजारा दिखा रहे हैं केवटी बार्ड में कितना सुन्दर द्रश्य बनाया गया है ब्यामशाला के पास केवटी बार्ड में बरगाड रोड पर ये विग्ने विराशक यहां पर विराजे हुए नजारा रहे हैं रात के समय इनकी छवी देखते ही बनती है क्योंकि रात के समय लाइट्स के एफेक्ट बहुत बहतरीन उभर कर सामने आते हैं साथ सितंबर को विग्ने विराशक सिवनी में विराजे हैं पूरे देश में पूरे ब्रम्भान में हर जगए हर देश में विग्ने विराशक को विराजा गया है वे आए हैं ये जिला स्कूल के पीछे महावी रवाड का ये नजारा है महावी रवाड में जिला स्कूल के पीछे का हम आपको नजारा दिखा रहे है साथ सितंबर को विग्न विनाशक को बिठाया गया है और सत्रा सितंबर को दस दिनों के बाद विग्ण विनाशक भगवान श्री गड़ेश की इन प्रतिमाओं को विदाई दी जाएगी पहले उनका आवहान किया जाता है, उन्हें बलाया जाता है दस दिन तक उन्हें उनकी सिवा की जाती है, आर्ति की जाती है जब तब किये जाते हैं और दस दिन के उप्रांत उन्हें विदाई दे का जाता है कि गणपती बपा मोरिया अगले बरस तो जल्दिया अगले साल आने के इंतजार में भगवान श्री गणेश को 17 सितंबर को विदाई दे दी जाएगी अब जो आप ये नजारा देख रहे हैं ये छोटी पुलिस लाइन का नजारा हम आपको देखा रहे हैं बुद्वारी बाजार में छोटी पुलिस लाइन नहिरू रोड में स्थित है और यहाँ पर देखे कितने सुन्दर विनाशक बुद्धी के दाता भगवान श्री कलेश यहाँ पर विराजे आपको दिखाई दे रहे होंगे गजानन महराज विराजे हुए और इसके बाद अब हम आपको आगे लेकर चल रहे हैं लगातार ही भगवान श्री कलेश जहाँ जहाँ विराजे हुए हैं शिवकी नगरे में हम आपको लगातार ये वहाँ वहाँ के पंडालों के दर्शन करा रहे हैं ये पंप हाउस नहर रोड जो भैरोगंज में है भैरोगंज से तलाब के किनारे जो सड़क आते हैं वहाँ नहर रोड कहलाते हैं वहाँ पंप हाउस के पास भैरोगंज में ये प्रतिमा यहां पर विराजी हुई आपको नजर आईगी समाचार एजिंसी अफ इंडिया की साइन यूर के लिए अखलेश दुबे की रिपोर्ट सुन्दर सलोनी प्रतिमा एं और जहां जहां शेश रह गई हैं वो हम आपको आगे दिखाएंगे समाचार एजिंसी अफ इंडिया की साइन यूर्द में अखलेश दुबे की रिपोर्ट अगर आपको यह खबर में पसंद आ रहे हैं तो आप इने लाइक सब्सक्राइब शियर जरूर कीजेगा नई जानकारी लेकर फिर आजरोंगे फिलाले जाज़त लेना चाहेंगे उति यहरा चाहेंसिते लेकर यह समेंट 묶्सक्राइब शिलाओ की बाले तर उने चाहेंगे वह गप अर दो फंडा सब्सक्राइब गढखला फि casi से अ मैंगित लेकर byद्सके सांड़ल झाल झाल